हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to how to India YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे bank privatisation को लेके। श्री raghuramrajan जी ने क्या कहा, bank privatisation कितना सही है, कितना गलत है, bank privatisation होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, अगर नहीं होना चाहिए तो इसके क्या तरीके हैं इसे रोकने के लिए या इसे कम करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, हाल ही में एक मीटिंग हुई जिसमें श्री राजन जी ने कहा bank privatisation कोई सॉल्यूशन नहीं है। ठीक है, उन्होंने कहा कि हम पब्लिक सेक्टर बैंक्स हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं और पब्लिक सेक्टर बैंक्स जितने भी हैं उनको और बेटर किया जाता है, जा सकता है स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस और कंट्रोल के साथ। एक अच्छा कंट्रोल हो, एक अच्छा स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस हो तो हमारा पब्लिक सेक्टर बैंक और अच्छा परफॉर्म कर सकता है, बेटर देन आपके प्राइवेट बैंक्स। ठीक है, तो इससे अच्छा आपको पब्लिक सेक्टर बैंक की तरफ जाना चाहिए। ठीक है, उन्होंने ये कहा कि प्राइवेट करने से अच्छा आप उसमें स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस का और अच्छा कंट्रोल और कुछ ऐसे लॉज लाएं ताकि और अच्छे से काम कर सके पब्लिक सेक्टर बैंक्स। इसके बाद उन्होंने अगला पॉइंट कहा, अगले पॉइंट में उन्होंने कहा कि अगर जो हमारे पब्लिक सेक्टर बैंक हैं as it is private bank में चेंज कर दिए जाएं बिना किसी लॉ, बिना किसी रेगुलेशंस को चेंज करते हुए, तो जो प-, प्राइवेट बैंक, जो पब्लिक सेक्टर बैंक जो प्राइवेट होंगे वो पब्लिक के लिए और ज़्यादा हानिकारक होंगे और ज़्यादा नुकसानदेह होंगे, हम इससे पब्लिक को और कोई फ़ायदा दे नहीं पाएंगे। ठीक है, उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया, it will squeeze out the public. ठीक है, यानी वो और ख़तरनाक हो जाएंगे पब्लिक के लिए, क्योंकि एक तरह से मोनोपोली हो जाएगी प्राइवेट सेक्टर बैंक की अगर वहाँ पर कोई भी पब्लिक सेक्टर बैंक नहीं रहेगा प्राइवेट, क्योंकि इसके बाद प्राइवेट सेक्टर बैंक को कोई भी कॉम्पिटिशन देने वाला पब्लिक सेक्टर बैंक बचेगा ही नहीं अगर सभी बैंक्स को हम प्राइवेट कर देंगे। इसके बाद अगला जो उन्होंने अगला पॉइंट बोला उसको डिस्कस कर लेते हैं। अगले पॉइंट में श्री raghuramrajan जी ने कहा कि बैंक को प्राइवेट करने के अलावा एक ऑप्शन और भी है, ऐसा करने की हम ये ना करें कि प्राइवेट बैंक को पूरे जो सारे शेयर हैं किसी एक पर्टिकुलर इंसान को बेच दें, उससे क्या होगा, वो काफ़ी खतरनाक होगा। किसी एक इंसान को सारे बचे हुए स्टेक ना देकर हम इसको क्यों ना पब्लिक कर दी, कर दें आईसीआईसीआई की तरह। ठीक है, आईसीआईसीआई को भी जैसे मार्केट में लाके पब्लिक कर दिया गया तो उसके शेयर्स पब्लिक के पास है, तो आईसीआईसीआई जैसे एक पब्लिक सेक्टर बैंक हो गया। ठीक है, मतलब पब्लिक के पास उसके बहुत सारे शेयर हैं। ठीक है, उसी तरह प्राइवेट करना चाहिए, ना कि इस तरह कि किसी भी एक इंसान को, मान लीजिए टाटा हो, अंबानी हो, उनको बैंक का शेयर्स दे दिया जाए, वो खतरनाक है, क्योंकि फिर वो जिनको चाहेंगे, अगर जब उन्हीं का पूरा कंट्रोल है, वो जिनको चाहेंगे उनको लोन दे सकते हैं और वो अपने फेवर में लोन भी करा सकते हैं, जिससे कि पब्लिक का पैसा उनके लिए यूज़ होगा और जो पब्लिक के लिए नुकसानदेह हो सकता है। ठीक है, अगला पॉइंट उन्होंने जोर देकर कहा रिक्रूटमेंट को लेके। उन्होंने कहा एन आई बी एम यानी national institute of bank management से जो रिक्रूटमेंट होता है, जो कि खुद बैंक स्पॉन्सर करता है, बैंक को वहाँ से भी रिक्रूटमेंट करने चाहिए। ठीक है, उन स्टूडेंट्स को लेना चाहिए जो मैनेजमेंट, मैनेजमेंट स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए कोई लेटरल एंट्री का प्रावधान करना चाहिए, क्योंकि जो अच्छा टैलेंट है वो बैंक में आ नहीं पा रहा है, क्योंकि जो मैनेजमेंट के अच्छे स्टूडेंट्स होते हैं वो इंटरव्यू देकर कहीं सेलेक्ट जॉब पा लेते हैं, ना कि वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठना पसंद करते हैं। इसलिए बैंक्स को कुछ ऐसा करना चाहिए, गवर्नमेंट को कुछ ऐसा करना चाहिए कि बैंक में एक अच्छा, एक अच्छे मैनेजमेंट वाले स्टूडेंट्स भी आ सकें जो बैंक के मैनेजमेंट को और बेटर हैंडल कर सकें।
इसके बाद उन्होंने इकोनॉमी पे बात करते हुए हेल्थ केयर और एजुकेशन में जो लो एलोकेशन ऑफ बजट हुआ है उसके बारे में भी सरकार का विरोध किया। उन्होंने कहा कि सरकार को हेल्थ और एजुकेशन में भी अच्छा पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि देश के लिए वो काफ़ी हेल्पफुल रहे। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।